सबी बाईयों को नमस्कार सबी का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल संसनीवाल डेरी फार्म पे आज करनाल जिले में हैं और करनाल वो मार्केट होती थी करनाल और रोतक जहां से पूरी इंडिया में पसुश अपलाई होते थे आज की वीडियो में देखेंगे बहुत सारी भारी बरकम बड़ी बड़ी बैसे बाई साब के यहां और काफी ज़्यादा बंदी हुई हैं कुछ बाहर भी हैं कुछ अंदर भी हैं जो भी वीडियो देख रहे हैं थोड़ा टाइम निकाल के वीडियो देखें वीडियो थोड करते हैं बात करते हैं बाइसाब नमस्कार बाइसाब सबसे पहले तो आपका नाम जानना चाहेंगे दर्मेंदर सिंग अपना नाम जी दर्मेंदर सिंग तो बाइसाब यह जो डेरी फार्म हाप किस नाम से चला रहे हो किसान डेरी फार्म के नाम से किसान डेरी फार्म गाउं कौन सा है जी है गाव मंजूरा है जी है मंजूरा मंजूरा करनाल से कैथल सड़क जाती है करनाल से कैथल वाले रोड पे है 15 किलोमेटर कैथल से किलोमेटर है कैथल से 40 किलोमेटर है कैथल से 40 ठीक है कितने साल होगे जी पसुपैलन का काम करते हुए अपने दादा जी करते द सब्सक्राइब करें तो एक नंबर वाली जोटी से सुरू करते हैं खोल के चलाओ इसको बाइसाब कौन से ब्यात्की है कितना दूद्ध दे रही है दूसरी बार किया भाई जी हाँ दूसरे ब्यात की बीस लीटर दूद्ध देने वाली जोटी है ठीक है तो भाई साब इसकी कीमत क्या रखी है इसके एक लाख पैंतिसा जार रुपे बालों की कटिंग अभी ताजा ताजा की है इस कारण से जो है जोटी थूडा सा कलर फिका लग रहे है आज ही कि यह बाई स खुबसूरत है आज ही बालों की कटिंग की है बाई साब ने बताया शोडा लिटर दूद मातर छे दिन की ब्याई हुई में लंबा चोडा अडर है 20 किलो दूद जो है जोटी निकालने वाली है बाई साब ने बताया यह देखिए बहुत ही बढ़िया इस से आगे दो ठीक है तो क्या कीमत है जिसकी इसके 1,20,000 रुपे है बाई साब ने और कल ही बच्चा दिया है खाली है और बाई साब का कहना है दस लीटर से सुरू हो जाएगी खीश से यह देखिए साब सुत्रे अडर वाली बड़ी असुंदर जोटी है बाई साब के पास बिलकुल छो बारी तेन नमबर वाड़ी यह बाई सब ही ली मोके त्यार थारा त्यार है कितने दिन की ब्याइय में 13 लिटर ईसकी क्या कीमत रखिया जी इसके भाई सब एक लाख पंद्रा अजार रुपे एक लाख पंद्रा अजार रुपे मोक्के पे ठारा किलो दूत्यार है फुल लंबाई उचाई की बैंस है थोड़ा सा मेरी ख्याल से साइड लिये हुए है और बाई है और साइड इसी कारण रेट भी कम हो सकता है कीमत क्या बताई एक पंद्रा एक पंद्रा मोक्के पे फिलाल त्यार अठारा किलो दूत्यार बहुत बड़े साइज की बैंस है यह देखिए आगे वाड़ी खोलो जी तो इससे आगे चार नंबर पे देखिए बात करेंगे पूछेंगे बाई साब से यह भी बिल्कुल छोटे सिंग की कोन से ब्यात किया जी दूसरी बार की बच्चा दिया हाँ हाँ और कितना दूद निकाल देगी बाई 14-15 लीटर जी 14 पंद्रा कीमत क्या है इसकी 90 हजार रुपे है 14-15 किलो दूद निकाल देगी लंबाई बड़ी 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 आ उंचाई भी मीडियम कह सकते हैं कम ही है, अभी सायद क्या बता खी से भी खाली कर रखी होगी, ठीक है, ये देखेए, इससे आगे ये वाली जोटी भाई, इसमें भाई सब अभी 17 लिटर त्यार है, मुझे बे, 17 लिटर, कोण से ब्यात किया जी है, भाई जी दूसरे बार की है, 17 लिटर् कितने एक दिन की ब्याई होगी 20 दिन की ब्याई जोटी 17 लिटर दूत्यार दूसरे ब्यांत की एक लाख दस अजार एक लाख दस अजार जो सिले अडर वाली देखिए चारो थणा लग अलग काफी दूरी पे इसका भी थोड़ा सा कलर जो है फिक्का दिखाई दिए रहा है आगे वाली खोलो जी बहुती स्यांदार जोटी छोटे सिंग के बिल्कुल जेट बलेक काले रंकी ये वाली बाई बाई साब अभी चोथा दिन व्याहिन है अभी 13 चोटा लिटर है 13 तोदा लिटर बस 30 सी स्टार्ट हुई बाई साब दिया है ठीक है कितना दूद निकाल 18 तो इसकी कीमत क्या रखी है एक लाख 25 जार रुपे ठारा किलो दूद देना चाहिए बिल्कुल छोटे सिंग की और चार दिन की ब्याई हुई बाई साब कह रहे हैं खी से खाली होती 14 लिटर दूद चे लगबग मैं कह सकता हूँ बाई कह रहे हैं सुरू हुई है बहुत बाई साब कितना दूद दे रही है 15 लिटर ठीक है इधर ले लो इधर इधर ले लो साथ दिन की ब्याई में 15 लिटर दूद है ठीक है इसमें 90 जार रुपे चोटा सिंग अडर भी ज्यादा ब्यूटिफुल नहीं है और 14 किलो दूद की बैस त्यार दूद की बैस अगर 90 जार रुपे में आपको मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया है और सबसे बड़ी बात बाई साब के फार्म की मैं कहूंगा 35 जानवर एक ही जगह आपको एक ही छट के निच्चे मिल जाएंगे तो उससे बढ़िया क्या है आप ये समझ लो गोम गोम के 35 जगह से पसूद देख सकते हैं ये वाड़ी इदर ही ले लो उदर दिखाई कम दे रहा है ये वाड़ी बाई साब कोन से ब्यात की है ये बाई सब दूसरे बार की इसमें कितना दूद है इसमें ठंडा 14 लिटर त्यार है इसकी क्या की मत रखिया जी पचासी अजार उपे ठेक है बहुत ही पिचासी अजार उपे और 14 लिटर दूद त्यार दूसरे ब्यात की इसकी भी कटिंग आज ही की है बाकी कटिंग करने नहीं चाहिए थी क्योंकि कलर जो है वो बहुत ही बेकार निकला हुआ है कई वसों का ये देखिए बहुत बढ़िया जोसी लेडर की और रेट भी 12 लिटर दूद है 12 लिटर इसकी कितने दिन की बैए 2-3 दिन की 12 दिन की 12 दिन की हां मैं भी सोचा दो दिन की इसकी क्या कीमत है 12 लिटर दूद है इसके 80,000 रुपे है दो दांत है मुझे दो दांत जोटी 80,000 रुपे लंबाई उचाई बहुत ही बढ़िया अडर थोड़ा कम है लेकिन जितना है उतना बिलकुल सफाई वाला है चारो थन काफी दूरी पे हैं बढ़िया साफ सुत्री जोटी वजंदार रेट बहुत ही र देखे हैं ने बहुत ही पडिया यह वाली बाई साभ्स है दूसरी बार की त decor запार 15 लेटर दूर ठेक है इसकी क्या किम्मत है आज साई चैना रुपे त्य Extrems 14 किल लो दूर त्यार रहिए तो बंदी रहने तो आगली खोल लो यह वाली भयाई साभ्स के जोबैब cần दूराः मैं कहूंगा बहुत ही जायज रेट के पसुदन 80-80,000 रुपे में 13-14-15 किलो दूद की बैसे जो की त्यार है बाई सब के पास कोई भी बाई आए तो दो टाइम दूद निकाल के आराम से अपनी तसली करके ले सकता है और ये बैस तो बहुत ही बढ़िया बिल्कुल पतली च बाई सब 70,000 रुपे रेट है इसका खोलो मत बस भाई फोल बंद नो 10 किलो दूद 9 किलो दूद नो किलो दूद है, सत्तर अजार उपे, ठीक है, पहले व्यांत की है, इसमें बारा लेटर दूद है, जाए डूसरे बार की है, इसकी क्या इमत है, इसमें छोल उचाग। बीवाईसाथाथा शतर अजार ठेक है और ये बुल भी हो पालिया अच्छा कितने दूध वालि बैसका है जी 24 लेटर दूद्या जी बच्पन से अपड़े पास ही है और अपड़े पास ही रखने की अग्गे भी अच्छा बेचना नहीं है कहीं मेले बगएरा में भी लगाया कहीं नहीं लेगा जी अपड़े बस यहां आज पास के गाउं में 20-30 में बैसे प्राइट कराते हैं इससे अ अच्छा 20-30 गाओं से बैसा जाती है अच्छा क्या क्रोसिंग फीज लेते हो जी फ्री सर्विस प्री सर्विस बहुत बढ़िया जी सही है अभी देखिए अंदर भी काफी सारे परशू बाइसाब के पास बादने की जगह है और बंदे भी हुए हैं कुछ बैसे हैं कुछ अंदर की साइड गाए हैं थोड़ा थोड़ा दो मिनट का टाइम और निकालो आप और इनके बारे में भी पूछते हैं बाइसाब बताइए बाइसाब 17 लिटर दूद त्यार है अभी अच्छा रेट रेट 95 जार में अच्छा 17 लिटर दूद त्यार कीमत 95 जार उपे बड इसने लिबार कीए पैसाजी हृए है उसके पचेतर जार अपे पिचेतर जार इसकेभी है ठीक है एक और चुट्छाजी आ हम जै है हंघडा च affection गिमट गाए ऐसमे झालग के एक पैसा जी में जै क्प्छी त्याआ त्यार दूद आई नां जै चेक है लाल कलर की इसमें ञा तो बताइए इनके बारे में थोड़ा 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 जैसे जर्शी और साइवल पड़ेस में अभी 20-25 जिन लेती है दूसरी बार बच्चे देगी इसके 35,000 रुपे जी कितना दूद निकाल देगी दूद निकाल लेगी जी 15-16 लीटर जी 15-16 ठीक है बाकी और एक और दूद निकाल लेगी जी 15-16 ठीक है 30,000 रुपे जी 30,000 रुपे बहुत बढ़िया जी एक ये 20 लीटर दूद त्यार भी ठीक है इसके भी 30,000 रुपे जी 30,000 बहुत बढ़िया बहुत रिजनेबल प्राइज ये वाली बाई ये एक में लेती है बच्चे जी ठीक है इसके 35 रुपे जी 30,000 रुपे जी 5,000 ठीक है ये वाली जी इसके 32,000 रुपे जी डूद 12 त्यरे लीटर निचे बच्ची है ठीक है इसके 40,000 रुपे जी 30,000 रुपे जी कि यह इतने पसु आप रूटीन में रखते हो तो बिक्री जैसे पता है आपने माराष्ट्रा वगएरा की है तो अभी जैसे कोई डिमांड करता है तो कोई गाये वगएरा कहां तक बेजोगे बंगाल वगएरा में तो जाती नहीं केरल और बंगाल और बाकी अपने वह आसाम मैं ज़ए और वह उस तरफ नहीं जाती बाकी ओर सारी जगह इसे अपना माराष्ट्रा यांपी रजवर्श्तान तेलंगना तमिल्ला डो सभी जगह जा सक्ते हैं और बैसे तो सारी जगह जा सकती है बैसे आसाम साइड तो नहीं पेशते हो डिखिक है ठेक है तो भाइस आ आप से बात करना चाहता है क्या नंबर देना चाहेंगे 97-298-47-257-257 एक ही नंबर देना है जी आप मेरे को वर्टसप कर देना ठीक है जी तो ये देखिए बहुत सारी बैसे बाइसाब के पास विक्री के लिए उपलब्द और किसान डेरी फारम बताया ना जी नाम किसान ड क्वालिटी की बैसे बाइसाब के पास है आज की वीडियो में हमने देखी और साहिवाल बच्छिया भी बहुत ही सुन्दर बंदी हुई है ये वाली भी बेचनी है जी गर रखी है ठीक है अच्छा ये गीर है बहुत बड़िया जी बहुत बड़िया तो ये देखिए एक बात वीडियो में मैं बार बार कहता हूँ जहां से भी आप पसुदन खरीदे दो टाइम दूद निकाल के लीजिए और भाई साब के भी यहां आप आ सकते हैं दूद निकाल के देख सकते हैं इनके कॉंटेक्ट नंबर जो नीचे स्क्रीन में चल रहे हैं आप बात कर स सकते हैं जितने भी आखिर तक बने रहे हैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद सभी को मेरी तरफ से नमस्कार